मेरे चैनल पर बने रहे हैं आज की वीडियो में मैं मैं क्रेम का बैग लेकर आई हूं तो इसको मैं बनाना सिखाने वाली हूं तो इसके लिए जो मैंने यूज किया है वह है और यह आफेर हम दो मेरी वीडियो यूज किया है और यहां पर डीरिंग किया है और यह चेंट है यह गांकल है इसके साथ मैं हैंडल भी बनाना बताऊंगी तो उढ़ाइब स्क्ता良 victim कीवी हैंडल से ओर करने की जताँगी और मैक्रेम जत मैने उढ़ने करने यह मैं और पूसली के जोट दो तरह साहना है, और उनकर्थारों एक निसमे देखना कीकीया मैं चाहिए तंसके कीका को बना है और इस तरह से हम नौट बना लेंगे नौट बनाने के बाद यहाँ पर हम चेन लेंगे इस तरह से इस तरह से आपको चेन लेना है चेन कितनी लेना है वो मैं आपको पता देती हूँ 21 हम यहाँ पर चेन लेंगे 21 मैंने यहाँ पर चेन ली है उसके बाद one chain छोड़कर हम second chain में single crochet लेंगे इस तरह से next में भी single crochet पूरी row हमको single crochet से ही बना देना है इस तरह से तो hiero complete कर लेते हैं उसके बाद आगे बताते हूं क्या करना है तो इस तरह से यह complete कर लेना है उसके बाद हमें यहाँ पर एक चेन लेना है इस तरह से और इसको हम एसां से टर्न कर लहें है डर्न करने का बाद जो फर्स और सेकंड चेन है सिंगल क्रूशिय इसलिकर निकालेंगे सिंगल क्रूशे निकालने के बाद अब हमें क्या करना है जो ये चेन नजर आ रही है चेन की वन साइड हमें लेनी है ये और ये ये साइड हमें नहीं लेनी है तो चेन की वन साइड हम सिंगल क्रूशे लें इस तरह से तो इस तरह से हम वन साइड लेंगी तो यह रो हमारी इस तरह से नजर आएगी तो यह रो हम कम्प्लीट कर लेते हैं चैन के वन साइड ही सिंगल क्रोशे लेंगी अनुषय क्रोशे लेंगे वह हम तो यह रो हमारी कम्प्लीट होने वाली है और जो लास्ट वाला क्रोशे लेंगी वह हम टोटल पूरा दोनों ही हमें एक साथ लेना है इस तरह से फरस्ट यंड लास्ट हम ऐसी तरह से लेना है जो दिखे अब हम यह पर एक चैन लेंगे और इसको टर्न करेंगे, टर्न करने के बाद अब जो हम क्रोश्य लेंगे वह हम टोटल पूरा ही इस तरह से चेन पूरी लेंगे और सिंगल क्रोश्य हम कम्प्लीट करेंगे इस तरह से वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा पसंद आए तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब सबसे पहले कर लें मैं अपने वीडियो पर नएने क्राफ्ट आइडिया लेकर आती हूं जो कि DIY होते हैं आप इनको खुद भी बना सकते हैं और किसी के द्वारा बनबा भी सकते हैं और आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी तो इस तरह से ये रो हमें कम्प्लीट करने ला है लास्ट तक लास्ट कम्प्लीट हो गया है उसके बाद हमें आपर एक चेन लेंगे जब हमें आपर टर्न करेंगे तो ये हमारा सीधा साइड है तो टर्न करने पर हम रो का ये साइड हम सिंगल क्रूश्य बनाएंगे इस सा सिंगल क्रोशिय बना यह उसी तरह से हमें यह पूरा पड़न अपना बना लेना है कि में यह इस तरह प्राइब पूरा लेंगे लिए इस तरह से और जो बाकी हैं फिस्त एंड लास्ट कर लेना है और यह रोका जब ये वाला हिस्सरे हमें स्सिंगल क्रूशिया बना एक इस तरह से लिगेbird हरा-धि- read husband कि यहां पर मैंने कंप्लीट कर लिया है जितनी लंबाई मुझे चाहिए तो मैंने यहां पर इसकी लंबाई रखी है 12 इंच 12 इंच 12 इंच इसकी मैंने लंबाई रखी है और यहां पर मेरा एंट होकिया है यहां पर और यहां पर आप मैं दूसरा कलर इसमें जॉइंट करूंगी तो उसके लिए हम कैंडल ले लेंगे आप लाइटर का यूज भी कर सकते हैं तो मैं हाँ पर इसको जॉइंट करूंगी इसमें तो इस तरह से जॉइंट करेंगे हम कैंडल लेंगे और थोड़ा सा इस पर टच करेंगे थोड़ा सा हम यहां पर टच करेंगे और इन दोनों को हम इस तरह से जॉइंट कर देंगे, यह एजीली जॉइंट हो जाता है, थोड़ी से आप इसको जॉइंट करिएगा, देखिए, बहुत अच्छे से जॉइंट हो जाता है, इसे हम इसको जॉइंट कर लेंगे, और यहां पर मैंने यह वाला हिस्सा छोड रखा है, ताकि मैं यह यहां पर कवर कर सकूँ, तो मैं इसको इस तरह से लोगी, ऐसे, और उसके बाद जब हम एक चेन लेंगे, तो वो यहां पर ऐसे आ जाएगे, उसके बाद हम यहां पर जो नेक्स्ट कलर लगाना है, वो यह है, उसके बाद हम कितना इसको लंबा रखेंगे, उस बो भी मैं बनाना इस तरह तो मैं इस को बनाना है तो इस तरह से बनाना हैrix तो गूआएक करना आगे क्टातें। तो वैंगे क्या करना है हैं तो आरय पढ़ने है यहाँ चीम अनुगे लेंबा दूसरे कार, दोल reading 3 इंच में कंप्लीट ते रखी है कित्मिजी जया है कि अगर हमें लिए तेह इस तरह से कर दों एंगे एससे और जो जो यह वखिस्सा है इसमें हम slip stitch लेंगे, ऐसे, slip stitch, यहां, उसके बाद, इसमें हम slip stitch लेंगे, फिर next, इसमें हम slip stitch लेंगे, इसमें हम slip stitch लेंगे, इस तरह से में ले रही हूं, उसी तरह से आप slip stitch लेंगे, इस तरह से प्लेन आपकी चेन बनेगी, फिर इसमें हम slip stitch लेंगे, उसके बाद, इसमें, इसी तरह से हमें, slip stitch लेते हुँ जाना है, इस तरह से, यहां पर design बनेगा, और यह last, यहां से लेकर, यहां से लेकर, और यहां तक हम इसको complete कर लेंगे, यहां हमें नहीं करना है, कि हमारे यहां बना हुआ है, तो इसको हम इहां तक complete कर लेंगे, slip stitch को, देखें, यहां पर मैं लास्ट, complete, मैंने slip stitch ले लिया है, उसकी बाद हमें क्या करना है, इसको हम इस तरह से, इतना कट कर देंगे, और इधर की से इसको, धाय को, ऐसे निकालेंगे, इसे, और यहां पर, लाकर इसको, इधर की से से, अंदर कर देंगे, इस तरह से, यह, हमारा जोइंट नजर नहीं आएगा, और बैक सैड में हम इसको, इस तरह से नोट लगाते हुए, और हम इतना इसको कट कर देंगे, और कैंडल या फिर लाइटर की साहता से इसको, यहां पर, स्टिक कर देंगे, इस तरह से, यहां पर स्टिक हो जाएगा, तो यह हमें ऐसे कर दिना है, तो यह पार हमारा रेडी हो जाएगा, उसके बाद हमें, साइड के बनाने हैं, तो साइड के बाट के लिए मैंने देखी, यहां पर मार्क लगा लिया है, तो इस तरह से आप दोनों साइड में मार्क लगा लें, अब हमें क्या करना है यह मैंने स्टिक कर दिया है यहां पर आप इस तरह से अंदर की साइड को निकालते भी आप इसको लाइटर कर सकते हैं केंडल कर से स्टिक कर सकते हैं उसके बाद मैं जो आपको बताया था 12, 13, 14, 15, 16 उसके बाद आपको ग्रोश्य लेना है जो यहां पर जिसको निकालना है उसमें हम इस तरह से यह राइट साइड है हमें रॉप में इसको निकालना है कि यहां से कर अधा तेने कि उसकी बाथ कि इसको पकटके इसको इसके साथ दबाते जाएंगी इस तरह किור यहां पर एक चेंड लेंगे ऐसी फिर नेक्सट में हम यहां पर सिंगल प्रूशर लेंगा हैा इस तरह में香 सिंगल पूशी में सिंगल मैक्स में भी सिंगल क्रोशे जो दूसरा मारकर हमारा लगा हुआ है वहां तक हमें सिंगल क्रोशे लेना है अब आप इसके बाद इसको हम इस तरह से सिंगल क्रोशे लेंगे अब हम इसको टर्न करेंगे टर्न करने से पहले हम यहां पर सिंगल क्रोशे ले लेते हैं एक चेंड ले लेते हैं यहां पर हमें एक चेंड लेना है ऐसे फिर हम इसको टर्न करेंगे चेंड लेने के बाद फस्ट में हमें इसको इस तरह से सिंगल क्रोशे लेना है उसके बाद फिर से हम एक चेन लेंगे और टर्न करके सको सिंगल क्रोश्या बनाएं तो पूरा इवर्क हमारा इसी तरह से बनता हुआ चला जाएगा सिंगल क्रोश्या बहां तक जहां तक हमारा जो यह एरिया है हमारा यहां तक हमें इसको बना लेना है तो यह दोनों साइड हमें यह जो पट्टी है वो हमें यहां तक कंप्लीट कर लेनी है लंबा इसकी, तो मैं complete कर लेते हूं, फिर मैं बताती हूं आगे क्या करना है, turn करके आपको single, same ऐसे ही करना है, जो अभी हमने किया है, एक chain लेने के बाद, दोनों में से ही, इस तरह से, single crochet लेते हुए जाना है, इस से, इसको हम complete कर लेंगे, दोनों साइड़ों को, तो यहां तक मैंने इसको बना लिया है, थोड़ा सा हम छोड़ देंगे, टूरों हम छोड़ देंगे, उससे हम, उसकी बाद हम इसमें, एक chain ले लेंगे, और यह d-ring हम इसमें fit करेंगे, तो d-ring मैं right side में fit करूँगी, बाहर की side, तो उसके लिए, सबसे पहले हम यहाँ पर एक single crochet ले लेते हैं, क्योंकि हमें इसको बीच में joint करना है, इसको हम इस तरह से रखेंगे, इस तरह से हमें रखना है, इस तरह से, देखिए, इस तरह से हम इसको रखेंगे, और, इसके साथ साथ, प्रोशे ऐसे निकालेंगे, इसके अंदर से, और, यहाँ पर single crochet ले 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 ले, यहाँ पर हम यहाँ तक complete कर लेंगे, तो यह हमारी पूरी जो पट्टी है, वो complete हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको बताओंगे, कि इसको joint कैसे करना है, यह देखिए, यह complete हो गई है, और इसकी लंबाई भी यहाँ तक complete हो गई है, अब हम इसको यहाँ से ले कर, और यहाँ तक joint करेंगे, वो कैसे करेंगे, व इसके बाद हम इसे joint करेंगे, जोइंट करने के लिए यहाँ पर हम एक single chain लेंगे, chain लेने के बाद फिर हम दोनों को पार्ट को इस तरह से रख लेंगे, और यह वाला पार्ट है हमारा chain का, इसको हम उठाएंगे, और इस वाले मैं से हम इस वाले पार्ट को उठाएंगे, इस तरह से इसको slip stitch लेंगे, next उठाएंगे, तो हम इस वाले पार्ट को उठांगे, इन दोनों को, और इसको हम slip stitch कर लेंगे, और next वाले को देखिए, ilis वाले पार्ट को उठाएंगे और यहाँ पर हम slip stitch कर लेंगे, है कि तो इसी तरह से हम यह तक बनाते हूं अधिका टגर करना है तो इसको हम स्लिय पिशचिस यस्तर वести से लिए जाएंगे हैं आप इसमें दो तरह के फर बाने मोद विए आप इसको बना सकते हैं और साधस से भी यह असानी से बन जाता है दोनों क्रोशिय आप इसमें यूज कर सकते हैं तो वीडियो को लास तक जरूर देखें इससे आपका जो बैग है वह बिल्कुल परफेक्ट बनेगा जब आप ठीक से उसको देखेंगे लास तक तो वीडियो को स्किप ना करें यह हमारा लास्ट में हमारा यह स्लिप स्टिच इस तरह से अब हमें क्या करना है हमें यह वाला स्लिप स्टिच और लेना है तो इसके साथ हम इस स्लिप स्टिच को भी लेंगे इसको उठाएंगे और इस वाले को भी हम उठाएंगे यह थोड़ा टाइटली निकलेगा लेकिन आप थोड़ा सा कोशिश तो यह कुरोशे में आ जाएमें इस तरह से तरह आए माधी कर लेंगे आप हमें क्या करना है हमें इसार नजर आ रहे हैं हमें इनको slip stitch में लेना है देखिए यह जो पार्ट नदर आ रहे हैं इतमें हम slip stitch लेंगे इस तरह से यह हमने slip stitch ले लिया उसके बाद अब हम इनको इसको इस तरह से इधर लाएंगे और यहां वाला इससा जो है उसको slip stitch करेंगे आप चाहिए तो जो आपका जो एक्स्टर दहगा होता है उसे आप stitch कर दें या फिर इसके साथ ही आप stitch कर सकते हैं तो इसके लिए यह वाला पार्ट यूज इस तरह से यह हमने ले लिए है अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हो जाएंगे और यहां लाकर इसको इसको भी हम इसी तरह सिटिज करेंगे जैस तरह से हमने यहां किसी तो इधर की सैड हमें कौन सा स्थिच लेना है जो ओ-दर से उठा हुआ है वह इस से दिखाई दिखाई दीगा इस तरह से तो हमात कि यह यह वाला सेश्टाना है उचहाना है उसके बाद नेक्स्ट हमारा वही रहेगा यह वाला स्टिच यह साइड है इसकी यह उठाने है इस तरह से हमें यह पार्ट कम्प्लीट कर देना है देखें यह रहो मैंने कम्प्लीट कर ली है तो इस तरह से इसकी यह फिनिशिंग आएगी फिनिशिंग लाइन इस तरह से बनेगी अब हमें क्या करना है यहां तक लासल करने के बाद थागे को यहां से निकाल देंगे फिरा क्ष्ट करेंगे अइसके बाद जासे हमने पहले रिपीट किया था यहां से हम इस तरह में से निकरेंगे आप दूस्रेजिंग कर देग ys değişk канते लिया क्वlifting का प्रश्डां कि इसमें से गल करें और किरें कि आन्य दागिए हम पहले ही तो पहले हम यहां पर Bei इसमें हम यह को निकालता है जाँ है लगाए है Above उसके बाद हम यह देखिए हमने ऐसे किया इधर से इसको निकालेंगे लूज करने के लिए उसके बाद यहां से इसको निकालते हुए जैसे हमने पहले निकाला था उसी तरह से इसको भी निकालेंगे इस तरह से और अंदर की साइड हम पहले हम इसके अंदर से निकालेंगे इसको देखिए इसको टाइट करते हुए और अंदर की साइड से धावी को निकालेंगे इस तरह से फिनिशिंग लेन आजाएगी इस किंदर से इसको निकालेंगे इस तरह से आएगा और जो धगा है इसको हम टाइट करके और इसमें नॉट लगा देगे जैसे हमने पहले लगाया था और इसको हम अंदर की साइड क्रोश्या से कर देंगे किसी मेंसे भी आप इसको निकालकर क्रोश्या से अंदर कर देए इस तरह से उसके बाद इसको कट करके यहां पर आप इसको इस्टिक कर दोगे। लाइटर से या कैंडल से यह एरिया जिस तरह से हमने यह साइड बनाया है अपना उसी तरह से हम दूसी सैड भी यहां पर जो हमने मारकर लगा रखा है तो यहां पर हम इसी तरह से बना लेंगे के में था था हम इस तरह सकते हैं किस तरह से हैं नहीं तो सिप्रेट हैं यहां। बना सकते हैं मेरे वीडियो आप सर्च किजिए इस्पारल हेंडल पर तो आप मेरे वीडियो देख सकते हैं इसके लाब में हैंडल्स के वीडियो भी अफ्लोड कर दूंगी इस तरह से देखिए हम चेन यहाँ पर यूज करेंगे यहां आप magnetic buttons भी यूज़ कर सकते हैं या फिर यह आप open up ring भी आप यूज़ कर सकते हैं तो अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं जब आप यहां पर यह स्लिप स्टिच लेंगे तो आप साथ के साथ इसको जॉइंट कर दें यहां भी और जब आप इस पैटन को बनाएंगे ऐसे साथ कोज़ कर दें अगर आप नहीं किया है तो आप बाद में भी इसको जॉइंट कर सकते हैं उठ रहे हैं जूज़ कर सकते हैं और आप magnetic buttons यूज़ कर सकते हैं उठ यहां पर रहे हैं यहां और आप गुदिच द्रहता के तो एप आपको विडियो अच्छी लगी गि किजेगा लाइक बटन प्रेश जरूठ देगा साथ ही बैल आइकन को जरूर प्रेश करें और नॉटिफिकेशन पर जिससे मेरी आने वाली सारी जो विडियोज है वो उनकी अपडेट्स आपको मिलती रहें तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलती नेक्स्ट वीडियो में सब तक के लिए स्वास्त रही खुश रही बाई बाई